ऐसे पांच संकेत जो आपको ये बताते हैं कि आपका पुनर्जन्म हुआ है। वैसे तो बहुत सारे धर्मों में, ग्रंथों में ये बताया जाता है कि हमारी जो आत्मा है वो अलग-अलग शरीर धारण करती है और बार-बार इस धरती पे आती है। पर कई बार ऐसा होता है कि किसी एक विशेष जीवन काल में आपके लिए जो कोई कार्य दिया गया है, जब वो आप पूरा नहीं कर पाते या आपकी कोई इच्छा अधूरी रह जाती है, तब उसी कार्य को पूरा करने के लिए आपका दोबारा जन्म होता है और उसे हम पुनर्जन्म कहते हैं। तो अगर आपको ये पांच संकेत मिलते हैं तो यकीन मानिए कि आपका भी पुनर्जन्म हुआ है। पहला संकेत होता है ड्रीम्स, यानी सपने आना। कुछ विशेष तरह के सपने आना या ड्रीम पैटर्न्स आपको बार-बार आना। आप अपने सपने में कुछ ऐसी जगह को देखते हो, ऐसे स्थान को देखते हो जिसे आपने इस लाइफ में कभी भी एक्सपीरियंस नहीं किया है, उस जगह पे आप कभी भी गए नहीं हो, पर आप सपने में उस जगह को बार-बार देखते हो। कोई गांव, कोई शहर, कोई फुट ओवर ब्रिज, कुछ भी ऐसा जो आप बार-बार ड्रीम में देखते हो, इमोशनल होते हो, तो ये आपके पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ है। या किसी इंसान को आप सपने में बार-बार देखते हो, उसका नाम सुनते हो, तो इसका मतलब है वो आपके पास्ट लाइफ से कनेक्टेड है। दूसरा संकेत होता है मार्क या बर्थ मार्क। जब आपका जन्म होता है तो आपके शरीर पे कोई ऐसा निशान, कोई ऐसा मार्क जो आपके बर्थ टाइम से है, तो ऐसा माना जाता है कि अगर आपका जो पास्ट लाइफ था उसमें आपको कोई चोट लगी होगी, कुछ ना कुछ ऐसा हुआ होगा जिसका निशान आपको इस लाइफ में भी मिलता है। जो तीसरा संकेत है वो होता है स्पिरिचुअल गिफ्ट्स या हमारे स्पेशल गिफ्ट्स जो हमें अपनी पास्ट लाइफ से मिलते हैं। कि आपने देखा होगा कि कुछ लोग बिना सीखे बहुत सारे म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स बजा लेते हैं। छोटा बच्चा है, उसने कभी भी सीखा नहीं है, फिर भी वो गिटार प्ले कर रहा है, या फिर किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे बहुत ज़्यादा लिख रहा है, उसका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तब उसकी पास्ट लाइफ गिफ्ट्स होते हैं। चौथा संकेत होता है फियर, किसी तरीके का डर, बेवजह डर। आपको इस लाइफ में कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, फिर भी आप पानी से डरते हैं, आप ऊंचाई से डरते हैं, आप छोटे से इंसेक्ट से डरते हैं, रोड क्रॉस करने से डरते हैं, या फिर बिना बीमार हुए आपको ऐसा लगता है मैं बीमार हो जाऊंगा, मेरे को ट्रबल है। बहुत सारे लोगों में देखा जाता है उनको कोई बीमारी नहीं है, वो फिजिकली फिट हैं, बट उनको ऐसा लगता है कि I am suffering from some disease. वो इसलिए होता है कि वो अपने पास्ट लाइफ में इस तरीके का किसी फियर को या तो फेस कर चुके हैं या लॉन्ग टाइम किसी डिजीज़ से उन्हें सफ़र किया है, इसलिए वो फियर आज भी उनके अंदर बैठा हुआ है। जो पांचवा संकेत होता है वो होता है जब आप किसी इंसान से मिलते हो, आपको ऐसा लगता है कि मैं तो इन्हें पहले से जानता हूँ, ये इंसान मेरे लिए नए नहीं है। जब आप उनसे बात करते हो तो आपको लगता है इनका थॉट प्रोसेस, थिंकिंग प्रोसेस मेरे से बहुत ज़्यादा मैच करता है। तो ये आपकी पास्ट लाइफ के कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपके क्लोज होते हैं, वो आपकी इस लाइफ में कैरी फॉरवर्ड होते हैं अपने काम को पूरा करने के लिए। इसी तरीके से आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनसे आपका कोई भी मतलब नहीं है, फिर भी वो आपकी लाइफ में बहुत सारे ऑब्स्टेकल क्रिएट करते हैं, प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। मतलब आप उनके डायरेक्ट कोई एनिमी नहीं है, लेकिन वो आपसे ऐसे ही ट्रीट करते हैं। तो ये भी आपके पास्ट लाइफ से आते हैं, यानी अच्छे लोग और बुरे लोग दोनों ही पास्ट लाइफ से कैरी फॉरवर्ड किए जाते हैं। तो आपने कितने संकेत को एक्सपीरियंस किया अपनी लाइफ में और क्या आपका भी हुआ है पुनर्जन्म? तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट में ज़रूर शेयर करें।